नमस्कार दोस्तों, मैं अश्विन स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि आज का सेशन Re-arrangement of sentences पे बेस्ड है और ये इस सीरीज़ का सेशन नंबर सिक्स है। देखिए, Re-arrangement of sentences, Cloze-test और Comprehension किसी भी बड़े एग्ज़ाम के लिए एक गेम चेंजर हैं। अगर आप एसएससी सीजीएल मेंस की बात करें, सीपीओएसआई मेंस की बात करें और एसएससी स्टेनोग्राफर की बात करें, साथ ही साथ डिफेंस में सीडीएस की बात लें, एफकैट की बात लें, एनडीए की बात लें, तो ये जो तीन सेक्शंस हैं, Re-arrangement of sentences, Cloze-test और Comprehension, they hold much significance. अगर आपका इन तीनों सेक्शंस पे कमांड है तो निश्चित रूप से जो आपका स्कोर है in in comparison with other students जो है वो ज़्यादा अच्छा होगा। तो इसलिए बहुत आवश्यक है कि आप इन तीनों सेक्शंस को इम्प्रूव करते रहें और इम्प्रूवमेंट का जो सबसे सॉलिड मेथड है वो ये कि ज़्यादा से ज़्यादा आप अटेम्प्ट करें, चाहे वो Cloze-test हो, चाहे वो Comprehension हो, चाहे वो रीअरेंजमेंट हो। ज़्यादा से ज़्यादा आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो खुद ब खुद over a period of time आपको ये रियलाइज़ होगा that I am improving a lot in these sections. तो चलिए इसी मंत्र के साथ कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है इन तीनों सेक्शंस को इम्प्रूव करने के लिए, आज के इस Re-arrangement of sentences के सेशन नंबर सिक्स को स्टार्ट करते हैं। पहले रीअरेंजमेंट को देखिए। सामने स्क्रीन पे आपको चार सेंटेंसेस दिख रहे हैं PQRS के फॉर्म में। ये सब अनऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में है। आपको दिमाग लगाते हुए इनको एक सही ऑर्डर देना है ताकि ये एक मीनिंग को प्रोड्यूस करे, एक छोटा मोटा पैराग्राफ जैसा बन सके। देखिए, टेक्नोलॉजी का थोड़ा सा अभाव है, इस वजह से बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिवली पढ़ाने में समस्या हो रही है। पर मैं आपको ये भी बता दूं कि बहुत जल्द जो है वो ये टेक्नोलॉजी की जो की जो समस्या है ये दूर हो जाएगी। पॉसिबली बहुत जल्द दो चार पाँच दिन के भीतर ही जो है वो लाइव क्लासेस होने लगेंगी या सामने मैं आपको स्क्रीन पे देखने लगूंगा तो विद मार्कर, तो फिर इजी हो जाएगा मुझे आपको समझाने में भी और आपको समझने में भी। तब तक के लिए थोड़ा थोड़ा आप मैनेज करिए, थोड़ा थोड़ा मैं मैनेज कर रहा हूँ। बाकी मैं कोशिश करता हूँ अंडरलाइन कर देता हूँ उन सेक्शंस को जिससे आप रिलेट कर सकते हैं। हाँ, तो चलिए पढ़ते हैं इसको। पहला जो पी में लिखा हुआ है सेंटेंस, uh, वो कहता है it was the great man's wish that no holiday be declared upon his demise. ये उस महान व्यक्ति की इच्छा थी कि उनकी मृत्यु पर, डिमाइस का मतलब है किसी की डेथ, किसी का डिपार्चर, जब कोई पास अवे करता है तो ये उसका डिमाइस बोला जाता है, कि उनकी मृत्यु पर किसी तरीके की कोई छुट्टी ना की जाए। जनरली ऐसा होता है जब हमारे देश में कोई स्टेट्समैन मरता है, कोई बड़ा व्यक्ति जिसका देश के सुधार में, देश की तरक्की में बहुत बड़ा योगदान रहा हो, तो उसके सम्मान में एक तरीके का शोक होता है, हॉलिडे डिक्लेयर कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर उस महान व्यक्ति की इच्छा थी कि उनकी डिमाइस पर, when he dies, there should not be any holiday, कोई छुट्टी नहीं होनी चाहिए। ये पी का से मीनिंग है। क्यू को पढ़िए, the union government has taken the right step, केंद्र सरकार ने सही फैसला लिया है। क्या फैसला लिया है अभी ये क्लियर नहीं हुआ है, सिर्फ ये तो बताया गया है कि सही फैसला लिया है, पर सही फैसले के रूप में कौन सा फैसला लिया गया ये नहीं बताया गया। अच्छा, आर को पढ़िए, rather an extra hour of work be done, बजाय इसके एक घंटे ज़्यादा काम किया जाना चाहिए। मतलब मान लीजिए कि रोज, अ, एट आवर्स वर्क होता हो तो कभी एट आवर्स की जगह नाइन आवर्स वर्क हो। अगर आप दिमाग लगाएंगे तो पाएंगे कि, कि पी और आर का सीधा कनेक्शन है, क्योंकि पी में लिखा है कि उस महान व्यक्ति की इच्छा थी कि उनकी मृत्यु पर किसी तरीके का कोई शोक ना डिक्लेयर किया जाए, कोई हॉलीडे ना डिक्लेयर किया जाए, बल्कि उस दिन एक घंटे ज़्यादा काम किया जाए, ये उनकी अपनी इच्छा थी। तो पी और आर का अपना कनेक्शन है। एस को भी पढ़ लीजिए, by declaring the week long national mourning but no holiday. देखिए नेशनल मॉर्निंग और हॉलीडे में अंतर है, एक होता है शोक को डिक्लेयर किया गया और एक होता है अवकाश को डिक्लेयर कर दिया गया। जब शोक होता है तो फिर ऑफिसेस खुले रहते हैं, बस ये है कि रिस्पेक्ट दी जा रही है। लेकिन जब अवकाश हो जाता है तो फिर ऑफिसर्स जो हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं, वो घर बैठ जाते हैं। तो क्यू का और एस का सीधा कनेक्शन है। कैसे? क्यू में लिखा है कि यूनियन गवर्नमेंट ने सही फैसला लिया है, किस प्रकार? By declaring the week long national mourning but no holiday. एक हफ्ते का नेशनल मॉर्निंग यानी राष्ट्रीय शोक डिक्लेयर किया है, पर कोई छुट्टी नहीं डिक्लेयर की है। क्यों? क्योंकि ये बात पी में दी गई है कि ये उस महान व्यक्ति की इच्छा थी कि उनकी मृत्यु पर किसी तरीके का कोई छुट्टी, कोई हॉलीडे ना डिक्लेयर किया जाए, बल्कि एक्स्ट्रा आवर ऑफ वर्क जो है वो किया जाए। तो सब कुछ देखते हुए option number C would be the right answer. आप जब भी कभी इस वीडियो को देखें, आज देखें, आज के एक महीने बाद, एक साल बाद, जैसे आज जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ये सेकेंड ऑफ जुलाई 2020 है। मुझे पूरी उम्मीद है कि कुछ लोग इसे दो साल बाद देखेंगे। तो आप जब भी कभी देखें तो पहले गेस भी करें बहुत तेजी से। मैंने बता दिया कि सी आंसर होगा, आप उससे पहले अपने लिए गेस कर लें। अगर आपका इंटरप्रिटेशन, आपका गेस करेक्ट हुआ तो ये एक मैसेज होगा, एक साइन होगा कि आप हाँ अच्छा कर सकते हैं इन दिस सेक्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले रीअरेंजमेंट पे चलते हैं।
दूसरे रीअरेंजमेंट को पढ़िए। इसमें S1 और S6 मतलब सेंटेंस नंबर वन और जो छठा सेंटेंस है यानी कि लास्ट सेंटेंस, उसे अरेंज करके दिया गया। जनरली इस टाइप के जो रीअरेंजमेंट्स हैं वो सीजीएल मेंस में, सीपीएसआई मेंस में या फिर सीडीएस और एनडीए इन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। डिफिकल्ट तो होते हैं, लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं कि चूंकि ये मालूम है where to start and where to stop, कहाँ से शुरू करना है और कहाँ जाके रुकना है, तो बीच का सफ़र जो है PQRS यानी कि इजी भी हो सकता है काफ़ी हद तक। चलिए पढ़ते हैं इसको। पहला सेंटेंस कहता है problems in life are universal irrespective of one's religion. पहली बात तो इररिस्पेक्टिव ऑफ को कहीं लिख लीजिए, इररिस्पेक्टिव के साथ ऑफ ही आता है, को ध्यान में ना रखते हुए, जिसको रिगार्डलेस भी कहा जाता है। तो किसी के भी जीवन में प्रॉब्लम्स जरूर होती हैं, उसका धर्म चाहे जो भी हो, समस्याएं तो होती ही रहती हैं सबके जीवन में। अब ये पहला सेंटेंस है। अब जो अनऑर्गेनाइज्ड सेंटेंसेस हैं PQRS, उनको पढ़ लेते हैं। P, just like we have teachers, जिस प्रकार हमारे पास टीचर्स होते हैं, कोचेस होते हैं एंड मेंटर्स होते हैं to guide us in our journey of life, ताकि वो हमें जीवन की इस यात्रा में समय समय पर मार्गदर्शन करते रहें। हमारे टीचर्स, हमारे कोचेस और हमारे मेंटर्स हमें चाहिए ताकि वो जीवन की इस यात्रा में टाइम टू टाइम हमें गाइड करते रहे। अब मैं आपकी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक, एक, एक बहुत ही बड़ी हेल्प करने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। ये जो जस्ट लाइक गिवन है, इसका मीनिंग है जिस प्रकार। याद रखें कि जब भी कभी जस्ट लाइक आए तो ये रुकेगा नहीं, इसके साथ एक दूसरी बात भी कही जाएगी। जैसे कहा जाए कि जिस प्रकार हमें अपना पेट भरने के लिए, भूख को मिटाने के लिए अनाज चाहिए, क्या आप इतनी बात बोल करके रुक सकते हैं? अपने आप से सवाल करिए, बोलिए, जिस प्रकार हमें अपना पेट पालने के लिए, भूख को मिटाने के लिए अन्न चाहिए, ठीक उसी प्रकार शरीर को ढकने के लिए वस्त्र चाहिए। तो आपने क्या सीखा कि पी के बाद कोई दूसरा सेंटेंस जरूर आएगा। यहां पर तो एक और हेल्प भी हुई है, जर्नी ऑफ लाइफ में लाइफ के बाद कॉमा लगा हुआ है। हालांकि मैं हमेशा बताता हूं कि Re-arrangement of sentences में आप पंक्चुएशन मार्क्स को की अगर हेल्प मिल जाए तो जरूर उस हेल्प को लें, अदरवाइज उसके सहारे ना रहें कि पंक्चुएशन मार्क्स जरूर दिए होंगे और उनसे हमें हेल्प मिलेगी। यहां दिए हुए हैं, कई बार नहीं भी दिए होते हैं।
अब आप मेरे कहने पर सीधे S6 को पढ़िए। We need spiritual preceptors. Preceptors बोलते हैं जो मार्गदर्शन करें, प्रीचर्स जो हों, जिन्हें आप गुरु कह सकते हैं, लीडर्स बोल सकते हैं। We need spiritual preceptors to realise the infinite. Infinite मतलब अनंत, शून्य। हाँ, हमें धर्म गुरु चाहिए ताकि जिंदगी की वास्तविकता को हम जान सकें। ये जो अनंत है, ये जो शून्य है, हम इसे समझ सकें। मतलब पी में लिखा हुआ है कि जिस प्रकार हमें टीचर्स, कोचेस और मेंटर्स की नीड होती है ताकि वो हमें जिंदगी की इस यात्रा में गाइड कर सकें, ठीक उसी प्रकार हमें स्पिरिचुअल प्रिसेप्टर्स चाहिए, धर्म गुरु चाहिए, धर्मात्माओं की आवश्यकता होती है ताकि हम ना इस अनंत को जान सकें, वास्तविकता इस, इस जगत की क्या है वो भी हम समझ सकें। सीधा कनेक्शन है पी और लास्ट सेंटेंस का, विच क्लियरली मीन्स कि आपको ए बी सी डी इन चार ऑप्शंस में से सिर्फ उन्हीं ऑप्शंस पे विचार करना चाहिए जिनके एंड में पी आता हो। ऑप्शन नंबर बी और सी में ये फैसिलिटी दी हुई है। देखिए, ये जो मैं आपकी छोटी-छोटी हेल्प करता हूं, इसी को ही आपको एक हथियार बनाना है। रन टाइम में, एग्जाम हॉल में आप इसी तरीके से विद इन टाइम लिमिट्स आप बहुत सही तरीके से सब कुछ अटेम्प्ट कर सकेंगे। अच्छा, क्यू को पढ़िए। And elevate followers from anger, lust, greed and other extremities that delude one's wisdom. अब आप समझिए, क्यू में जो एंड के बाद एलिवेट लिखा है वो वर्ब है, मेन वर्ब है, यानी कि एंड के पहले, एंड के पहले कोई और मेन वर्ब भी रही होगी और उसके पहले सेंटेंस का सब्जेक्ट भी रहा होगा, ठीक है ना। एंड के बाद एलिवेट मेन वर्ब है, तो मेन वर्ब के पहले एंड क्यों आया? और अगर आ रहा है मेन वर्ब के पहले एंड, इसका मतलब है इस एंड से पहले भी कोई मेन वर्ब होगी, दो मेन वर्ब्स एंड से कनेक्टेड हैं, हैं, और सब्जेक्ट भी पहले ही होगा। अच्छा पढ़िए, और हमें गुस्से से, लालच से, चरित्रहीनता से और दुनिया भर की बीमारियों से एलिवेट करें, मतलब मुक्त करें, जो बीमारियां, जो कमियां, एंगर, लस्ट, ग्रीड और बहुत सारी चीजें जो इंसान को वास्तव में योग्य होने से रोकती रहती हैं, डिल्यूट करती हैं किसी की विजडम को, एक तरीके से अंधकार में ले जाती हैं। आर को पढ़िए, एंड प्रोपेगेट, यहां भी वही लॉजिक है, एंड के बाद प्रोपेगेट मेन वर्ब आई है, इसका मतलब है कि एंड के पहले भी मेन वर्ब होगी और उसके पहले सब्जेक्ट भी होगा। And propagate detachment from mundane worldly pleasures, कहीं लिख लीजिएगा, मंडेन का मतलब होता है बैनल, ऑर्डिनरी, जिस दिन में कोई टेस्ट ना हो, जो इंसिपिड हो, टेस्टलेस हो, एक तरीके से नॉर्मल हो, सिंपल हो, जिस जिस जो अनअट्रैक्टिव हो एक तरीके से। मंडेन वर्ल्डली प्लेजर्स का मतलब है जो दुनिया का चकाचौंध है, दुनिया की जो सुख सुविधाएं हैं। कहा नहीं जाता है कि एक इंसान मटीरियल लाइफ से बहुत ज़्यादा अटैच्ड रहता है, लेकिन एक समय के बाद उसको पता चलता है कि ये एक सांसारिक मोह माया है। तो यही मंडेन वर्ल्डली प्लेजर्स की बात हो रही है। बहुत ही दुनिया की जो सुख सुविधाएं हैं जिनका वास्तव में कोई मतलब नहीं है, तो उन उनके प्रति डिटैचमेंट को प्रोपेगेट करें। प्रोपेगेट मतलब बल देना, बढ़ावा देना, प्रचार प्रसार करें डिटैचमेंट का। कहा जाता है कि वास्तविक ज्ञान वो है जिसमें आपको दुनिया की सुख सुविधाओं से जो लगाव है वो हट जाए, ठीक है ना। ये आर हो गया। अब एस को पढ़िए। One must understand that the role of a spiritual preceptor. अब आप इसी से स्टार्ट करेंगे, मुझे पूरी उम्मीद है इतनी देर में आपको भी एहसास हो गया होगा कि एस से स्टार्ट करना चाहिए। हर में ये समझना होगा, हर किसी को ये समझना होगा कि एक स्पिरिचुअल प्रिसेप्टर, एक धर्मात्मा, एक धर्मगुरु की भूमिका क्या होती है, इज टू अबाइड बाय, कि वो पालन करे। माने अबाइड बाय एक फ्रेज है, लिख लीजिएगा, फॉलो करना, एडहेयर करना, कि वो पालन करे। एंड अबाइड बाय एक वर्ब हो गई। अब आप अबाइड बाय के बाद एंड लगा के दूसरी मेन वर्ब जोड़िए, या तो आर ला सकते हैं या तो फिर आप क्यू ला सकते हैं। मेरी बात आप समझ रहे हैं। और आप थोड़ी सी और हेल्प लीजिए। आर में एंड में वर्ल्डली प्लेजर्स के बाद कॉमा लगा है और क्यू में वंस विजडम के बाद फुल स्टॉप लिखा है, तो लास्ट का सेंटेंस तो वही होगा ना इस पूरे में। तो एस के बाद आर लगाइए, आर के बाद क्यू लगाइए, कि जो स्पिरिचुअल प्रिसेप्टर है वो अबाइड बाई करेगा, मानेगा और बढ़ावा भी देगा कि लोग जो हैं दुनियादारी के चक्कर में ना पड़े, और साथ ही साथ अपने अनुयायियों को, अपने फॉलोअर्स को, हमें, आप सभी को एंगर, लस्ट, ग्रीड, इन सब खामियों से दूर करेगा। तो एक ये सेंटेंस हो गया और पी में लिखा हुआ है। और जो कुछ भी जिस प्रकार हमें टीचर्स चाहिए जिंदगी की इस यात्रा में मार्गदर्शन के लिए, साथ ही सिमिलरली हमें स्पिरिचुअल प्रिसेप्टर्स चाहिए ताकि हम जिंदगी की वास्तविकता को समझ सकें। मेरे अपने ओपिनियन से it was a very good rearrangement of sentences. तो ढंग से सुना होगा, सीखा होगा तो बड़ा ही फ्रूटफुल रहेगा आप सभी के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और तीसरे रीअरेंजमेंट को देखते हैं।
रीअरेंजमेंट नंबर थ्री को देखिए, ये भी पिछले ही क्वेश्चन के जैसे इसमें भी एस वन और एस सिक्स गिवन है, यानी कि फर्स्ट और लास्ट सेंटेंस को अरेंज्ड फॉर्म में दिया गया है। बीच के चार सेंटेंसेस का अरेंजमेंट गड़बड़ हो सकता है, उसे ही एक सही अरेंजमेंट देना है। पढ़िए, the first seats on all buses were reserved for whites, मतलब सभी बसेस में जो शुरू की सीटें थी वो वाइट्स के लिए रिजर्व्ड रहती थी, मतलब जो गोरे लोग थे उनके लिए रिजर्व्ड रहती थी। लास्ट सेंटेंस को पढ़िए, एस सिक्स को, the driver then called a policeman who arrested Mrs Parks on the spot. फिर ड्राइवर ने, तब ड्राइवर ने एक पुलिसमैन को बुलाया जिसने मिसेस पार्क को वहीं पर अरेस्ट कर लिया ऑन द स्पॉट. पी को पढ़िए, at the next stop some whites got into the bus. अगले स्टॉप पे कुछ गोरी चमड़ी के लोग जो हैं they get into the bus, मतलब वो बस के अंदर चढ़ाते हैं। गेट इनटू अ व्हीकल का मतलब है किसी व्हीकल के अंदर प्रवेश करना। क्यू को देखिए, the driver ordered Mrs Parks to give her seat to one of them and she refused, मतलब ड्राइवर ने ऑर्डर दिया मिसेस पार्क्स को कि वो अपनी सीट को इन्हीं में से किसी वाइट्स को, क्योंकि बहुत सारे गोरी चमड़ी के लोग आए थे तो उनमें से किसी एक को दे दे, बट she refuse, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। आर को देखिए, even if they were empty and back seats crowded, यहां तक कि अगर वो एम्प्टी भी हो, दे जो यूज किया गया है ये सीट्स के लिए यूज किया गया, व्यक्तियों के लिए नहीं। एम्प्टी क्या हो सकती हैं सीटें, एंड बैक सीट्स वो क्राउडेड, यहां तक कि अगर आगे की सीटें खाली हों और पीछे की सीटें भरी हों, आप अंदाजा लगाइए एक बस है जिसमें कुछ सीटें रिजर्व करके रखी गई हैं कुछ लोगों के लिए और बाकी सीटों पर लोग बैठे हुए हैं, और फिर ऐसे में क्या होता है, कुछ लोग और आते हैं, हालांकि जो लोग और आते हैं उनके लिए वो सीट्स रिजर्व्ड नहीं है, तो वो क्या सोचेंगे कि भले ही हमारे लिए सीटें रिजर्व्ड नहीं है, हम बैठ तो सकते ही हैं ना। ऐसा ही किया मिसेस पार्क्स ने। देखिए ना क्या लिखा है, अभी एस में आएगा, they had to be kept in reserve for whites. अगर वो सीटें खाली हैं और पीछे की सीटें भरी हैं तब भी उन सीटों को रिजर्व करके रखा जाएगा वाइट्स के लिए। एस को पढ़िए, Mrs Parks because of her illness, Mrs Parks अपनी बीमारी के चलते could not stand and found herself in a seat in front. वो खड़ी नहीं रह सकी और कुछ देर बाद वो आगे की एक सीट पर बैठ गई। आगे की एक कौन सी सीट, वो सीटें जो वाइट्स के लिए रिजर्व थी उनमें से किसी एक सीट पर बैठ गई। अब हमने सब कुछ आपको बता दिया। देखिए एक और तरीका है ये असेस करने का कि आप कितना सीख पा रहे हैं। जैसे ही आपके स्क्रीन पे कोई रीअरेंजमेंट आए, आप तुरंत वीडियो को पॉज कर दें, रोक दें और सारे सेंटेंसेस, सारे ऑप्शंस को पढ़ लें। हाँ, जल्द से जल्द उसको अपने हिसाब से एक ऑर्डर, एक अरेंजमेंट देने की कोशिश करें। फिर जो आपका अरेंजमेंट आया हो और जो वास्तव में आंसर है उन दोनों को मैच करा लें, वीडियो को प्ले कर लें और फिर मैच करा लें।
अपने आप पता चल जाएगा कि कितना आपको खुद से ही आता है, कितनी चीज़ों में आपको मेरी या किसी भी और टीचर की कोई हेल्प नहीं चाहिए। अच्छा, इतना पढ़ने के बाद आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आर से स्टार्ट किया जाना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी आंसर होगा। क्यों? क्योंकि एस में लिखा है कि शुरू की सीटें जो थी वो वाइट्स के लिए रिजर्व्ड रखी जाती थी, यहाँ तक कि अगर पीछे की सीटें भरी हों और वो खाली हों तब भी उनको रिजर्व ही रखा जाएगा आर। फिर एक कहानी शुरू होती है एस से कि मिसेस पार्क्स हैं, कोई बीमार होती हैं और इस वजह से वो उन सीट पे बैठ जाती हैं। फिर क्या होता है, अगले स्टॉप पर कुछ वाइट्स आ जाते हैं जिसकी वजह से ड्राइवर बोलता है मिसेस पार्क्स को कि वो उन सीट को खाली कर दे, है ना, उस सीट को जिस पे वो बैठी हो खाली कर दे, पर उन्होंने मना कर दिया। अब जब उन्होंने मना कर दिया होगा तो फिर ऐसा हुआ होगा कि ड्राइवर ने पुलिसमैन को बुला लिया होगा जो कि एस सिक्स में दिया है, और मिसेस पार्क्स को अरेस्ट करा दिया होगा। ये एक एवरेज री अरेंजमेंट था, अनलाइक द क्वेश्चन नंबर टू, ये उतना टफ नहीं था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Re-arrangement of sentences number four. इसे पढ़ाने से पहले मैं एक छोटी सी अपील करना चाहूँगा आप सभी से, स्पेशली मेरे स्टूडेंट से, वो स्टूडेंट जो मेरे से पढ़ चुके हैं, पढ़ते आ रहे हैं, हाँ, और आप सभी लोग कि मेरे हर एक वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने अपने अपनी कम्युनिटीज़ में, अपने फ्रेंड्स में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में, फेसबुक पे और जिन सो, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को आप यूज़ करते हो, ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें शेयर किया करें, ताकि जब बहुत ज़्यादा व्यूज़ होंगे तो मुझे लगेगा कि हाँ, मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ वो जेन्युइन है, वर्थवाइल है, है ना। और आप जब थोड़ा सा ये सपोर्ट मुझे देंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लेकर आप सबके लिए आऊँगा। तो ये मेरी गुजारिश है कि आप सब प्लीज़ ये सपोर्ट करते रहें, और जो लोग कर रहे हैं ये सपोर्ट उनके लिए मैं थैंक यू हूँ, हाँ, मैं दिल से आभारी हूँ उन सभी का, और आप लोग भी प्लीज़ ये छोटा सा सपोर्ट देते रहा करें। चलिए इसे पढ़ते हैं। एस वन और एस सिक्स यहाँ भी अरेंज्ड फॉर्म में है, पढ़िए। एस वन को, the factor that beset India's growth is population explosion. कहा जा रहा है कि जो फैक्टर, जो मुद्दा, जो समस्या जो इंडिया की ग्रोथ को रोकता है, बीसेट करने का मतलब हिंडर करना, एक तरीके से ऑब्स्ट्रक्शन देना, डालना, है ना, एक एक बाधा उत्पन्न करना, जिस वजह से हिंदुस्तान की ग्रोथ रुकती है या रुक रही है, रुकती आई है, वो क्या है? पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। जो हिंदुस्तान की आबादी है बहुत ज़्यादा, इसी की वजह से बहुत सारी समस्याएं हैं इंडिया में, और ये फैक्ट भी आप सब भी अग्री करते होंगे। एस सिक्स को पढ़िए, therefore we do not, if we do not control birth, अतः अगर हमने बर्थ को कंट्रोल नहीं किया, जो बर्थ रेट है उसे कंट्रोल नहीं किया, India's growth in every other facet of life, जो हिंदुस्तान की ग्रोथ है हर तरीके से, है ना, जितने भी आ, मुद्दे हैं, जितने भी पहलू हैं, हर जगह इंडिया की जो ग्रोथ है will be offset by the steep increase in population. Steep increase मतलब बहुत ज़्यादा उछाल, स्टीप का मतलब ही होता बहुत ज़्यादा, ऑफसेट का मतलब वही है जो बिसेट का मतलब है, रोक देना। तो अगर हमने बर्थ रेट को कंट्रोल नहीं किया तो हिंदुस्तान ग्रोथ नहीं कर सकता है किसी भी सूरत में। बीच के सेंटेंसेस को पढ़िए। Sometimes religion also has a role to play in this. कभी कभी धर्म का भी एक योगदान होता है इसमें। मैं आपकी एक छोटी सी हेल्प करूं, ये जो this given है क्या है इसका मीनिंग? या तो ये पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की बात कर रहा है या फिर कुछ और बात कर रहा होगा, तो इसको जरा ध्यान रखिएगा दिस को। क्यू को पढ़िए। So many factors contribute to the rise in population. बहुत सारे कारण हैं जिसकी वजह से पॉपुलेशन में इतना राइज, इतना उछाल देखने को मिला है ओवर द ईयर्स। आर को पढ़िए। There has been a phenomenal growth in population over the last century. पिछले एक दशक में, आई एम सॉरी, पिछले एक सेंचुरी में, सौ वर्षों की बात की जा रही है, पॉपुलेशन में फिनोमिनल ग्रोथ ग्रोथ देखने को मिली, मतलब बहुत तेजी से आबादी बढ़ी। आप सभी को मालूम है कि 70 टू 80 इयर्स में हमारी पॉपुलेशन जो है वो 100 करोड़ बढ़ गई है, और जो पहले थी वो तो अलग बात है। एस को पढ़िए। They are people's ignorance and early marriages among others. और ये क्या है? लोगों की अज्ञानता कि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होना ठीक नहीं है, एंड अर्ली मैरिजेस, और वो जो समय से पहले शादियां हो जाती, जैसे कि बाल विवाह हो गया, अमंग अदर्स। बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से फिनोमिनल ग्रोथ देखने को मिली है या पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हुआ है इंडिया में। हाँ, उसमें से एक है लोगों की इग्नोरेंस, उनकी अज्ञानता, अर्ली मैरिजेस और भी बहुत सारी चीज़ें। देखिए आर और <clears throat> देखिए आर और एस का कनेक्शन है, लेकिन किस तरीके से? आर में लिखा गया है कि बहुत सारे, आर में लिखा गया है कि पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हुआ है पिछले सौ वर्षों में, और फिर आर से क्यू को रिलेट कर दीजिए, क्योंकि क्यू में लिखा है ना so many factors contribute to rise in population, बहुत कारणों की वजह से पॉपुलेशन में ये राइज देखने को मिला है, उन्हीं कारणों में एस आ जाएगा। भाई वही तो जो कारण की बात हो रही वो कारण ही तो एस में दिए हुए हैं। तो एक्सक्यूज मी, आर हो गया, क्यू हो गया, एस हो गया, और एस के साथ पी भी रिलेट कर सकते हैं। भाई एस में रीजन दिया हुआ है कि क्यों पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हुआ है, लोगों की अज्ञानता, अर्ली मैरिजेस। और पी में भी ये बात बोली गई कि कभी-कभी रिलीजन की वजह से भी ऐसा होता है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि रिलीजन में भी बताया जाता है कि ठीक है पॉपुलेशन ज़्यादा होना कोई गलत बात नहीं है। एक रिलीजन का भी एक रोल होता है। कई बार धर्म गुरु जो हैं वो इस तरीके से बोलते रहते हैं कि अपनी आबादी घट रही है, आबादी को बढ़ाओ, है ना। मैं आप मेरी बात समझ रहे हैं, ये सब कुछ गलत है वैसे तो। अब तो आर क्यू पी एस या फिर आर क्यू एस पी, मेरी बात आपने समझी। आर हो गया, क्यू हो गया, फिर एस लगा दीजिए और फिर पी लगा दीजिए, या फिर पहले पी लगा दीजिए फिर एस लगा दीजिए। मेरे हिसाब से तो पहले एस लगाइए फिर पी लगाइए, इस वजह से क्योंकि पी में ऑल्सो भी दिया गया है, तो ऑल्सो तो तभी आना चाहिए जब कुछ आ चुका हो, तो उसके बाद ऑल्सो आएगा। तो इस हिसाब से सी को एक एज मिलेगी, अपर एज मिलेगी, एडवांटेज सी ऑप्शन को मिलेगा। तो ये था इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी। मुझे उम्मीद है कि समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और लास्ट रीअरेंजमेंट जो है इस सेशन का उसे भी पढ़ लेते हैं। रीअरेंजमेंट नंबर फाइव को पढ़ते हैं। पहला सेंटेंस देखिए जो अरेंज्ड फॉर्म में है। It says in the garden were a lot of trees covered with wonderful jewels. बगीच, बगीचे में बहुत से ऐसे पेड़ थे जिनमें जो ढके हुए थे अमूल्य रत्नों से, वंडरफुल ज्वेल से ढके हुए थे। पी को देखिए, at the end of the garden, बगीचे के अंत में देयर वाज अ वॉल, एक दीवार थी। क्यू को देखिए, there was a lamp hanging on the wall, एक लैंप लटका हुआ था उसी दीवार से। याद रखिए कि पी में वॉल के पहले आर्टिकल ए लगा हुआ है और क्यू में वॉल के पहले आर्टिकल दा लगा हुआ है। जब सेम नाउन के पहले कभी आर्टिकल ए या एन आए और फिर उसी नाउन के पहले बाद में कभी आर्टिकल दा आए तो रीअरेंजमेंट का रूल कहता है कि पहले इनडेफिनिट आर्टिकल ए एन वाला सेंटेंस आएगा, उसके बाद डेफिनेट आर्टिकल दा वाला सेंटेंस आना चाहिए। मतलब पी से पहले क्यू नहीं आ सकता, पी के बाद ही क्यू आएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर बी को देखिए सर, क्यू पी दिया हुआ है तो ये किसी सूरत में नहीं हो सकता। एलिमिनेट भी करके देख सकते हैं आप। साथ ही साथ आप एक और चीज को ऑब्जर्व करिए, ये जो पांच चार ऑप्शंस हैं ABCD, इनमें से दो ऑप्शंस में आर ही आ रहा है। लकीली उन दोनों ऑप्शंस में आर के बाद एस भी आ रहा है, तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है, जिसे आप प्रोबेबिलिटी भी बोल सकते हैं, कि बी और सी में से ही किसी को आंसर होना चाहिए। और बी होगा नहीं क्योंकि क्यू के बाद पी नहीं आएगा। इस आधार पर सी को ही आंसर होना चाहिए। बाकी मैं पढ़ा देता हूं, पढ़िए। They were red, blue, green, yellow and white jewels. वो जो अमूल्य रत्न थे वो इन कलर्स के थे। तो आर से ही स्टार्ट करिए क्योंकि एस वन में बताया गया कि वंडरफुल ज्वेल्स थे, अब आर में बताया गया कि वो ज्वेल्स किस किस कलर के थे। फिर एस देखिए, they were all very big and they sparkled in the sun. वो जो ज्वेल्स थे, ये जो दे आया ये फिर से ज्वेल्स के लिए ही आया है, बहुत बड़े बड़े थे और सूरज की रोशनी में वो स्पार्कल करते थे, मतलब चमकते थे। तो आर हो गया, एस हो गया और फिर पी और क्यू हो गया। और फिर जो एस सिक्स लिखा है, Aladdin climbed a ladder and took down the lamp. वो जो लैम्प दीवार पे टंगी हुई थी, अलादीन एक सीढ़ी के सहारे चढ़ता है और उस लैम्प को टेक डाउन करता है, मतलब उतार लेता है उस दीवार से। तो ये था आज के सेशन का आखिरी रीअरेंजमेंट, जिसमें आंसर है option number C, R S P Q. मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको आज के सेशन के सारे रीअरेंजमेंट समझ में आए होंगे। तो ये था आज का सेशन जिसमें मैंने आपको कुछ अपनी तरफ से important standard relevant rearrangement of sentences कराए। कैसा लगा आप सभी को ये सेंटेंस मुझे ज़रूर बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और अपने अपने प्रेशियस कमेंट्स ज़रूर दें। अगर आपकी कोई डिमांड है, कोई नीड है कि आपको इस टाइप का कोई सेशन चाहिए इस टॉपिक पे बेस्ड, तो वो डिमांड भी आप मुझे स्क्रीन पे दिए गए नंबर जो कि nine nine three five nine two three two two one है, इस पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो मैं उसका सेशन शूट करने की ज़रूर कोशिश करूंगा, या फिर आप कमेंट्स में जाके भी स्पेसिफाई कर सकते हैं, मेंशन कर सकते हैं। सामने स्क्रीन पे आपको आंसर भी दिख रहे हैं, तो अगर किसी को पीछे कोई कंफ्यूजन रहा हो तो इन आंसर से अपने आंसर्स को टैली कर सकता है। अभी के लिए इतना ही, अपना अपना ध्यान रखिए। Thank you so much for watching this session. Bye bye, take care, thank you so much.